जो biggest mistake मैंने notice करी है, जो entrepreneurs करते हैं, हम कई सालों से videos बना रहे हैं customers के लिए और 15 साल से मेरी company videos बना रही है, तो एक चीज़ हमने हमेशा notice करी है, जो customers, जो हमारे customers होते हैं, यानि के entrepreneurs होते हैं, जो mistake करते हैं, वो ये है कि वो directly अपने customers को बेचना शुरू कर देते हैं। डिजिटल मार्केटिंग में थोड़ा सा game change है, और उसमें ये है कि पहले आप value देंगे और उसके बाद आप sale करेंगे, ये एक mindset का change भी है, आप directly sell नहीं करेंगे, for example, मैं एक example हमेशा देता हूँ, राज और सिमरन का example हमेशा देता हूँ अपनी workshop में भी, कि राज और सिमरन, famous Indian love story है, तो राज जो है, वो सिमरन को पहली date पर शादी के लिए थोड़ी बना पाता है, पहले तो वो उसको पसंद भी नहीं करती है, वो धीरे धीरे उससे मिलता है, बाते करता है, और धीरे धीरे उसमें interest जगता है, वो friend बनते हैं, friends से बात आगे बढ़ती है, और फिर ब story है, example को तरह बता रहा हूं, मैं आपको उसी तरह से, when you go in front of a customer, जो आपको बिलकुल नहीं जानता, आप सीधा जाते ही, उसको थोड़ी बोल सकते हैं कि मेरा समान खरीद लो, मेरा product ले लो, मेरी service ले लो, आपको उन्हें, इनमें trust जगाना है, उनको बताना है कि you are the right person, आ बैसे ही, using digital marketing, आप digital marketing में कई लोग ये समझते हैं, digital marketing मतलब यह है कि आप internet पे ad चला रहे हो, internet पे ad चलाना, digital marketing का सिर्फ एक पिलर है, advertising पिलर है, लेकिन हम जब internet को यूज करते हैं, digital marketing को यूज करते हैं, हम advertising करते हैं, no doubt about that, वो नहीं करेंगे तो बात नहीं बनेगी, लेकि हम सिर्फ advertising नहीं करेंगे, हम सिर्फ sale नहीं करेंगे, in fact हम सबसे पहले sale नहीं करेंगे, हम sale करेंगे बाद में, पहले हम अपने आपको establish करेंगे, अपने customer की नजरों में उनको trust देंगे, उनको value देंगे, उनको confidence देंगे, उनको free content देंगे, कोई एक चीज फ्री देंगे उनक उसके बाद automatically हो जाएगी ये करने के बाद sale automatically हो जाएगी जैसे आप चाय बनाते हैं तो पानी दालते हैं दूर दालते हैं आग लगाते हैं उसमें चीनी दालते हैं whatever जो भी दालते हैं एंड में चाय बन जाती है एक process है एक formula एक science है वैसे ही जब आप data marketing करते हैं आप content देते हैं, value देते हैं आप ad चलाते हैं, sale will happen at the end sale will happen ऐसा नहीं होगा कि आप directly पहले step में कहें कि sale हो जाए, ये नहीं हो सकता so that is the biggest mistake जो entrepreneurs करते हैं तो मेरी request है कि आप ये mistake करना बंद कर दें directly customer को sell करना बंद कर दें पहले value दीजिए, social media पर content upload कीजिए और उसके बाद sale will happen इसके दो फाइदे हैं पहला फाइदा ये है कि जब आप free content बनाते हैं या फिर जब आप अपने customers के लिए content बनाते हैं Facebook, मतलब social media को use करके content बनाते हैं और content दाल रहे हैं customers के लिए तो पहली चीज तो ये है कि वो content देखकर free में customer आता है आपको free leads, free business मिलता है customer automatically आपके पास आता है आपकी free promotion होती है दूसरा फाइदा ये है जब आप paid ads चलाते हैं तो paid ads देखने के बाद भी customer जब देखता है कि ये इनसान already free में इतनी information दे रहा इतनी guidance दे रहा है तो ये paid method में कितनी अची guidance देगा for example हमारे एक consultant client है जो योगा चा रहा है तो वो योगा की tips and tricks देते हैं free of course अपने channel पर और उनका yoga का course भी है तो जो उनका free tips and tricks देखता है YouTube पर, Facebook पर वो already उनसे convinced है कि ये इनसान जानता है क्या कर रहा है, then they will be influence and they will go for their advance program, लेकिन अगर वो सोचते कि यार मैं free में information क्यों दूँँँआ मैं तो सिर्फ paid में दूँँँगा, तो उनको वो customer भी नहीं मिल पाता, तो दो फायदे है, पहला फायदा है कि आपको free अट्रैक्शन मिलती है और दूसरा फायदा ही है कि अब आप पेड चलाते हैं तो आपका conversion rate बढ़ जाता है, advertising में बहुत important चीज़ है conversion rate, यानि कि कितने लोगों ने आपका आड देखा, कितने लोग convert हुए, तो मान लीजिए, दस लोग आपका आड देखते हैं और दो लोग convert होते हैं, अगर आपने digital marketing करा है, अगर आपने content upload करा है, और आप अपने ecosystem में, अपने Facebook और YouTube पर अगर आप content दालते हैं, तो फिर वो दो की जगा चार हो जाएगा, यानि कि सेम expense में आपको ज्यादा customer मिलेंगे, तो that is the benefit of using digital marketing, और जैसा मैंने बताया, digital marketing सिरफ advertising नहीं है, digital marketing के बहुत सारे चार pillars हैं, बहुत सारे नहीं, चार pillars हैं, वो चारो pillars यूज़ करने पड़ते हैं, चारो pillars के बारे में बताता रहता हूं, और मेरी workshop में भी में नहीं करा है, तो कर लीजिए, वहाँ पर इसको मैं in-depth लेता हूँ.